हाँ जी, वेलकम बैक गाइस। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो से हम लोग व्हाट्सएप मार्केटिंग के ऊपर एक कंप्लीट सीरीज को स्टार्ट करने वाले हैं, जहां पर हम लोग बात करेंगे व्हाट्सएप मार्केटिंग के बारे में, व्हाट्सएप बिजनेस एपीआई के बारे में और किस तरीके से व्हाट्सएप बिजनेस एपीआई के ऊपर हम बहुत सारे जो Automations हैं उनको सेटअप कर सकते हैं। बट क्योंकि ये वाला जो वीडियो है इस सीरीज का पहला वीडियो, यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम लोग व्हाट्सएप बिजनेस एपीआई को प्रोक्योर कर सकते हैं या व्हाट्सएप बिजनेस एपीआई के लिए हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि क्या-क्या प्री रिक्विजिट्स होते हैं, किन चीजों का शुरुआत में हमें ध्यान रखना है, वो तैयारी करके रखनी है हमें। उसके बाद किसी बीएसपी का इस्तेमाल करके हम लोग लाइव देखेंगे किस तरीके से हम लोग व्हाट्सएप एपीआई को प्रोक्योर कर सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप ये एक प्रैक्टिकल वीडियो होने वाला है आप लोगों के लिए, राइट। सो जो सबसे पहले हमारे प्री रिक्विजिट्स हैं उनमें सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपके पास सबसे पहले एक नया नंबर होना चाहिए। देखिए इस चीज को समझिए कि अगर आपके पास कोई फोन नंबर पहले से है और उसके ऊपर आपने व्हाट्सएप नॉर्मल वाला या व्हाट्सएप बिजनेस पहले से बना रखा है तो फिर आप उसके ऊपर व्हाट्सएप एपीआई नहीं ले सकते। तो या तो फिर आप नया नंबर ले लें या फिर आप क्या करें कि वो वाला जो आपका एग्जिस्टिंग नंबर है अगर आप उसी को यूज करना चाहते हैं तो फिर उसके ऊपर जो व्हाट्सएप नॉर्मल का अगर अकाउंट बना है तो उस अकाउंट को आपको डिलीट करना पड़ेगा, या फिर अगर व्हाट्सएप बिजनेस का अकाउंट बना है तो वो भी आपको डिलीट करना पड़ेगा। बट सेफ ये रहेगा कि आप एक बार नया नंबर ले लें। तो आपको सबसे पहले एक नया नंबर ले लेना है। उसके बाद व्हाट्सएप एपीआई लेने के लिए आपको क्या करना है कि आपका जो Facebook बिजनेस मैनेजर होता है ना वो आपका वेरीफाई होना चाहिए। अब अगर आपका Facebook बिजनेस मैनेजर वेरीफाई नहीं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप व्हाट्सएप एपीआई को प्रोक्योर नहीं कर सकते, फिर भी आप व्हाट्सएप एपीआई ले सकते हैं, बट मैसेजेस के रिस्पेक्ट में बहुत सारी जो लिमिटेशंस हैं वो रहेंगी। जैसे अगर आपका बिजनेस मैनेजर वेरीफाइड नहीं है तो केवल आप 250 यूनिक यूजर्स को पर 24 आवर्स मैसेजेस भेज सकते हैं। बट ये तो आप चाहते नहीं, आप चाहते हैं कि आप अनलिमिटेड बहुत सारे मैसेजेस भेज पाएं, तो उसके लिए जरूरी है कि आप Facebook बिजनेस मैनेजर को आप अपने वेरीफाई कर लें। मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है पहले ही कि किस तरीके से आप Facebook बिजनेस मैनेजर को वेरीफाई कर सकते हैं, तो वो वीडियो भी आप लोग देख सकते हैं। बट फिर भी अगर आप व्हाट्सएप एपीआई को प्रोक्योर करना चाहते हैं इस वक्त तो आप प्रोक्योर कर सकते हैं, बाद में भी आप अपना Facebook बिजनेस मैनेजर अगर वेरीफाई करना चाहें तो बाद में भी आप कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट इज कि आपके पास एक बिजनेस ईमेल होनी चाहिए। बिजनेस ईमेल का मतलब इस तरीके से होता है जैसे Umar at the rate Umar Tazkeer dot com या A B C at the rate Google dot com, इस तरीके से आपने देखा होगा ये हमारी बिजनेस ईमेल्स होती हैं। तो आप एक बिजनेस ईमेल अपना बना लें। आपके पास एक बिजनेस Website होनी चाहिए। मेक श्योर करें कि जो भी आपकी बिजनेस की Website है उसके फुटर में ना आपका बिजनेस का नेम क्लियरली जो है वो मेंशन हो वहां पर। तो ये हमारी थर्ड रिक्वायरमेंट है। फोर्थ इज कि आपको जो व्हाट्सएप की प्रॉपर गाइडलाइंस और पॉलिसीज हैं उनको आपको फॉलो करना है। यहाँ पर मैंने वो गाइडलाइंस और पॉलिसीज का जो लिंक है वो यहाँ पर मैंने ओपन कर रखा और ये सेम लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, राइट। सो यहाँ पर आपको व्हाट्सएप की जो बिजनेस पॉलिसीज हैं वो दी हुई हैं और साथ ही साथ जो व्हाट्सएप की कॉमर्स पॉलिसीज होती हैं कि किस टाइप के बिजनेसेस के लिए आप व्हाट्सएप एपीआई का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो सारी यहाँ पर चीजें मेंशन है। बहुत सारी चीजें आपको देखते ही समझ में आ जाएंगी कि लेट्स से आप टोबैको आइटम्स के लिए करना चाहते हैं वो आप नहीं कर सकते, अल्कोहल के लिए अगर आप करना चाहें तो वो नहीं कर सकते, इसी तरीके से वेपन्स वगैरह के लिए अगर आप करना चाहें तो वो नहीं कर सकते। तो बहुत ही बेसिक चीज है, आप इन डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर एक बार नजर डालेंगे तो आपको और ज्यादा चीजें क्लियर हो जाएंगी। फिफ्थ इज, हम लोग एक बीएसपी का यूज करेंगे व्हाट्सएप एपीआई को अप्लाई करने के लिए, and the BSP that we are going to use is AiSensy. अभी मैं स्टेप बाय स्टेप वो सारी प्रोसेस आपको दिखा दूंगा। Then the sixth point is about charges. बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होता है कि क्या सर व्हाट्सएप एपीआई के चार्जेस होते हैं? देखिए व्हाट्सएप एपीआई एब्सोल्युटली फ्री है, बट फिर भी आपको दो तरीकों से जो है वो चार्जेस देने पड़ते हैं। एक तो आपके प्लेटफॉर्म के चार्जेस, जैसे मैं यहाँ पर जो एग्जांपल ले रहा हूँ, एक बीएसपी का एग्जांपल ले रहा हूँ, एआईसेंसी का एग्जांपल ले रहा हूँ। तो एआईसेंसी ने on the top of WhatsApp API बहुत सारे अपने फीचर्स को डेवलप किया, बहुत सारे अपने जो टूल्स हैं उनको डेवलप किया है, ताकि उन टूल्स का इस्तेमाल करके आप व्हाट्सएप एपीआई का बेहतर से बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकें और अच्छे तरीके से उसका यूज कर सकें। तो वो एक प्लेटफॉर्म की चार्ज लेते हैं, वो एक सब्सक्रिप्शन टाइप की आपके लिए चार्ज हो जाएगी। आप अगर उनकी ऑफिशियल Website के ऊपर जाकर देखेंगे तो वहां पर आपको प्राइसिंग जो है वो दिख जाएगी, जैसे बेसिक प्राइसिंग है, देन प्रो प्राइसिंग है, देन एंटरप्राइज प्राइसिंग है। तो ये प्लेटफॉर्म की जो है वो चार्जेस होते हैं। बट उसके बाद अगर मैं बात करूं तो मेटा के अपने चार्जेस हैं जो आप कन्वर्जेशन करते हैं, जो आप मैसेजेस भेजते हैं उसके अराउंड, तो उनका भी जो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन है वो यहाँ पर है। आ, जो अपडेटेड बिल्कुल मेटा की जो कन्वर्सेशन बेस्ड प्राइसिंग है उनका यहाँ पर है। चार तरीकों से जो प्राइसिंग है वो डिवाइडेड है। मार्केटिंग कन्वर्सेशन कैटेगरी है, ऑथेंटिकेशन है, यूटिलिटी कन्वर्सेशन कैटेगरी है एंड सर्विस कन्वर्सेशन कैटेगरी है। तो ये चार कैटेगरीज में जो है वो आपको जो अमाउंट देना होता है बेसिकली वो डिवाइडेड है कि किस टाइप के मैसेजेस आप भेज रहे हैं उस टाइप से जो है वो आपके चार्जेस होते हैं। तो इस तरीके से आपको प्लेटफॉर्म के चार्जेस और जो कन्वर्सेशन होते हैं उनके चार्जेस आपको देने पड़ते हैं। बट अगर मैं व्हाट्सएप एपीआई प्रोक्योर करने की बात करूं तो वो एब्सोल्युटली फ्री है। अब देख लेते हैं हम लोग किस तरीके से व्हाट्सएप एपीआई के लिए हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको सिंपली जाना है यहाँ पर A I Sensei dot com के ऊपर। मैं ये सेम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और उसके बाद यहाँ पर आप स्टार्ट 14 डे Free Trial के ऊपर क्लिक कर लें और यहाँ पर आप साइन अप कर लें अपनी गूगल आईडी से। फाइन, सो हम लोग सबसे पहले AiSensy के ऊपर अकाउंट बनाएंगे और उसके बाद व्हाट्सएप एपीआई के लिए हम लोग अप्लाई करेंगे। तो मैं अपनी आईडी यहाँ पर एक बार जो हमारी, अ, जीमेल आईडी, गूगल आईडी है उसको मैं सेलेक्ट कर लूंगा यहाँ पर। Now you need to put your information over here. जैसे मैं यहाँ पर, अ, अपनी इंफॉर्मेशन डाल देता हूँ, जो भी हमारी कंपनी नेम वगैरह है वो सारी चीजें मैं यहाँ पर प्रॉपरली मेंशन कर दूंगा। जो हमारा कंपनी साइज है वो मैं मेंशन कर देता हूँ यहाँ पर एक बार के लिए। And our industry is let's say education industry है अगर हमारी, आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। आप अपना फोन नंबर यहाँ पर मेंशन कर दें, करेंसी और टाइम जोन आप सेलेक्ट करके you will just click on complete sign up. तो अब आपका जो अकाउंट है वो AiSensy के ऊपर आपका अकाउंट जो है वो बन जाएगा। सो जैसे ही आपका अकाउंट बन जाएगा आप यहाँ पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अब यहाँ से आप देखें आपको अप्लाई करना है व्हाट्सएप बिजनेस एपीआई के लिए, which is absolutely free. So मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, कंटिन्यू विद Facebook करूंगा, क्योंकि यहाँ पर आपको अपना बिजनेस मैनेजर जो है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब बिजनेस मैनेजर जो बनता है वो आपकी किसी ना किसी Facebook प्रोफाइल से बना हुआ होता है। सो आपको अपनी Facebook प्रोफाइल जो है वो यहाँ पर सेलेक्ट करनी है, फिर उसके अंदर जितने भी बिजनेसेस आएंगे उनमें से आप अपने रिस्पेक्टिव बिजनेस को सेलेक्ट कर सकते हैं। गेट स्टार्टेड के ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे।
कंटिन्यू के ऊपर यहाँ पर करेंगे। नाउ हमारी जो प्रोफाइल है उससे रिलेटेड जितने भी बिजनेस मैनेजर्स थे that I am going to see over here, right. तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे बिजनेस मैनेजर्स जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, those business managers are actually verified. जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं एक ये वेरीफाइड है, एक ये वेरीफाइड है, बहुत सारे बिजनेस मैनेजर्स जो आप देख रहे होंगे वो यहाँ पर वेरीफाइड नहीं होंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं आपको एक नॉन वेरीफाइड बिजनेस मैनेजर भी दिख रहा है, तो अगर आप नॉन वेरीफाइड बिजनेस मैनेजर को भी यूज करना चाहें तो आप कर सकते हैं, बाद में चाहें तो बाद में भी उसको वेरीफाई कर सकते हैं। बट इस पर्टिकुलर केस में मैं क्या कर रहा हूँ, मैं स्टार्टिंग से ही जो हमारा बिजनेस मैनेजर वेरीफाइड है उसी को मैं सेलेक्ट कर लूंगा। तो जब आपका बिजनेस मैनेजर वेरीफाइड होता है तो जो इन्फॉर्मेशन आपने बिजनेस मैनेजर को वेरीफाइड करते वक्त अपने बिजनेस नेम और ये सारी चीजें मेंशन करी होती है, Website वगैरह, वो इन्फॉर्मेशन ये ऑटोमेटिकली फेच कर लेता है। अगर यहाँ पर मैं जो है वो नॉन वेरीफाइड बिजनेस मैनेजर को पिक करता, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार के लिए, जैसे हम लोग यहाँ पर जाते हैं तो मुझसे ये इन्फॉर्मेशन जो है वो वापस पूछता, बट हमें क्योंकि वेरीफाइड को यूज करना है तो मैं सिंपली यहाँ पर जो हमारा वेरीफाइड वाला बिजनेस मैनेजर है उसी को मैं वापस सेलेक्ट कर लूंगा एक बार के लिए। एंड then हमें नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है यहाँ पर। नाउ आपको क्या करना है, choose a WhatsApp business account के ऊपर आपको जाना है यहाँ पर, और यहाँ पर आपको एक व्हाट्सएप बिजनेस प्रोफाइल आपको क्रिएट करनी है। फाइन, सो मैं क्रिएट के ऊपर क्लिक करके न्यू कर दूंगा। और बहुत ध्यान से समझिए, ये व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट नेम जो होता है ना, ये आपके लिए, राइट। सो जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अपने लिए यूटी डिजिटल मीडिया, ठीक है। तो ये हमारे लिए बेसिकली ये कभी भी ना जिसको आप मैसेज करेंगे या आपके व्हाट्सएप पे नहीं दिखाई देगा, ये आपके लिए इंटरनल है। और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं WhatsApp business profile display name, ये वाला नेम जो है ये आपका एक्चुअली वेरीफाई होता है और यही जो मेन आपकी प्रोफाइल है उसके ऊपर डिस्प्ले होता है। उसके बाद आपको अपना टाइम जोन सेलेक्ट करना है, कैटेगरी आपको अपने बिजनेस की सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे आर केस में एजुकेशन है तो हम वो सेलेक्ट कर लेंगे। बिजनेस का description is optional, you can put it over there और you can ignore it, right. So मैं ये मेंशन करने के बाद मैं नेक्स्ट के ऊपर आ जाऊंगा। अब आपको आपका जो नंबर है ना वो यहाँ पर मेंशन करना है, जो भी आपका नंबर है जिसके ऊपर आप व्हाट्सएप बिजनेस एपीआई लेना चाहते हैं, राइट। सो मैंने ये नंबर यहाँ पर मेंशन कर दिया। मेक श्योर करना है कि ये नंबर आपके पास हो, सो that अगर वेरिफिकेशन के लिए आपके पास टेक्स्ट मैसेज आएगा या फोन कॉल आएगा तो आप यहाँ पर वो ओटीपी मेंशन कर पाए। सो मैं नेक्स्ट करता हूँ यहाँ पर। सो यहाँ पर जो भी आपके पास वेरिफिकेशन कोड आएगा वो आपको मेंशन कर देना है और उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। Now it is verifying your information और यहाँ पर आप फिनिश करेंगे। सो आपने अपना व्हाट्सएप बिजनेस एपीआई के लिए अप्लाई कर दिया, राइट। सो मैं इसको यहाँ पर क्लोज करता हूँ एक बार के लिए। सो आप देख रहे हैं ये वाला स्टेप हम लोगों ने अभी कंप्लीट कर रखा है, apply for WhatsApp business API. थोड़ी टाइम बाद आपको यहाँ पर पता चल जाएगा we have already applied for WhatsApp business API. This is one thing. And second one is, जैसे मैंने आपको बताया था कि जो भी आपका डिस्प्ले नेम होता है वो वेरिफिकेशन के लिए जाता है, तो वो वेरिफिकेशन के लिए गया हुआ है। जैसे ही वेरिफिकेशन वो कंप्लीट हो जाएगा वो यहाँ पर हो जाएगा। And then Facebook business manager, क्योंकि हमारा Facebook business manager already verified है तो यहाँ पर दिख रहा है, बट यहाँ से भी जाकर आप जो है वो वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हैं। एंड फर्दर अगर आप ग्रीन टिक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं that you can also do from here, right. So अगर अभी आप देखेंगे तो हमारा जो करंट प्लान है वो बेसिक है और इसका ट्रायल हमें मिला हुआ है, राइट। सो जब भी हमारा ट्रायल एंड हो जाएगा and we want to use this, we can go ahead and फिर हमें यहाँ पर अपग्रेड करना पड़ेगा, फाइन। एंड इन सब चीजों के दौरान अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है you can go ahead और यहाँ पर आपको जो चैट करने का ऑप्शन मिलता है आप यहाँ पर बात करके भी इन केस अगर आपको कोई समस्या आ रही है, यहाँ पर फर्दर अपग्रेड करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही, you can go to these people और ये लोग आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है उनको रिजॉल्व कर देंगे। आई बिलीव बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी कि एक्चुअली आपको व्हाट्सएप एपीआई किस तरीके से लेनी है, किस तरीके से आपको प्रिक्योर करनी है। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.